अजीज दोस्तों आदा वर्ज है मैं आज यहाँ पर तारदे हूँ आया हूँ मेरे दोस्त मिशल सुलिल मक्मार जी के साथ में और यह बता दूँ कि मेरे पीछे आप जो फैमस चेंबर देख रहे हैं वो बहुत साल पहले यहाँ पर फैमस स्टुडियो हुआ करता था और इस स्टुडियो में रफी साथ ने अपनी लाइफ के जादातर जीवन यहाँ के गानें के रिकॉर्डिंग में इन्हों ने दिया है बहुत बड़ा योग्जान रहा है इसी स्टुडियो में रफी साथ ने कई गानें को प्लैबेक आवाज दी है और सुनिल मक्मार जी के पिता साथ में यहाँ पर तारदयों पर फैमस स्टुडियो की बिल्कुल भाहर तरफ हूँ आप मेरे बैक साइट पर जो देख सकते हैं फैमस टेंबर लिखा है वह पहले फैमस स्टुडियो हुआ करता था रफी साब की बहुत सारी यादे इनके साथ